तो अभी दोस्तो कुछी समय पहले इसी इंडिया में ही दिखा गया है KTM Duke 390 के ही New Generation वाले model को और जैसे की देखी सकते होंगे आपके सामने उसका ही एक जो पिच्चर है तो वो ही है और बाकी वीडियो को पूरा देखते रहा है तो अभी दोस्तो कुछी समय पहले ही ना KTM Duke 390 का जो New Generation वाला model है तो उसका ही एक जो इमेज है तो वो इसी इंडिया के ही अंदर से विलिया गया है मतलब कि अभी इसी इंडिया में ही KTM Duke 390 के ही जो New Generation वाला model है तो वो अभी आ चुका है और फाइनली उसका ही जो अभी production है तो वो अभी होना शुरू भी हो चुका है और उसके ही सासत भाई ये जो KTM Duke 390 है तो ये बहुत ज़्यादे भी launch भी हो जाएगा मतलब ये New Generation वाला model जो है तो वो ही और बैसे दोसो वीडियो के अंदर आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं बताना चाहता हूँ कि बहुत सरा कुछ प्रोजेक्ट जो है न तो उसके ही ऊपर काम जो है तो वो मेरा चल रहा था तो इसी बचे से ये जो वीडियो है न मतलब ये KTM Duke 390 का जो वीडियो है तो वो आने में एक दो दिन लेट हो गया I am sorry बाबू तो ये सारा जो चीज है न तो ये तो अलग साइट पर है लेकिन हाँ एक चीज है जो कि है ये जो बाईक का भी अब लोग इमेज देख रहे हो न तो इसका जो वीडियो है तो इसको आज से बहुत दिनों पहले ही मैंने अपलोड कर दिया था आपने चैनल पर और उसका जो वीडियो गंदन लोग इसी नीव बाई के ही बार में बात करें, तो देखो दोस्तों, पहले बद तो इस बहले बाई के अन्दन, लगभग सारा कुछ चीज़े जो है, तो वो चेंज अभी कर दिया गया है, KTM कॉम्पनी के तरफ से, और सारा का सारा चीज़ों से मेरा मतलब कुछ ऐसा है कि इस वाले बाइक का जो लुक है बैसे देखी सकते होंगे इस वाले बाइक का जो लुक है तो ये भी पूरे तरिगे से अलगर भी हो चुका है देखने में असल में ये जो look है ना तो इसको मैं पूरे तरे कैसे new भी नहीं बो सकते हूँ क्योंकि देखो भाई ये जो look जो जिसके उपर मतलब बनाया गया है ना तो वो पूरने वाले theme के ही उपर base करके बनाया गया है बैसे तो ये जो new look है ना तो ये आपने आप में ही बहुत सदर बरिया तो है ही और उसके ही सासद इस बहले bike के भी अंदर आपको जो DRLs भी देखने को मिल ला है ना तो वो भी गजब जगह पर लगा हुआ है और जैसे के देखी सकते होंगे ये जो DRLs है तो ये बाइक का ये चारो जगह उपर जो है तो वो ही है और उसके ही सासद इस बहले bike का जो headlight बहला part है तो देखी सकते होंगे उसके अंदर ये जो main जगह है तो इस जगह पर भी जो design का cutout है तो वो भी कुछ अलग तरीके से किया गया है बाकी तो भाई इस बहले bike के अंदर आपको अगर side से अगर देखोगे ना इस बहले bike को तो ये side से भी देखने में थोड़ा सा अलग जो है तो वो अभी हो चुका है मतब design wise देखी सकते होंगे tank के ऊपर जो ये body part जो देखने को मिला है तो ये भी अलग देखने में हो चुका है और उसके ही सासद भाई इस बहले bike के अंदर आपको जो subframe और उसके ही सासद जो chases जो देखने को मिला है तो वो भी कुछ new ही बिया गया है और उसके ही सासद इस बहले bike के जो swing arm है तो वो भी अभी new है और इस कलब अगर बात किया जाए इस बहले bike के engine के बारे में रखे भी ना तो भाई इस बहले bike का जो power है तो उसके बारे में अगर बात करें तो भाई इस बहले bike के अंदर ये जो single cylinder ये जो engine है liquid cool वाला तो इसके अंदर आपको जो maximum power देखने को मिलता है न तो वो है 43bhp और इसके अंदर आपको जो maximum torque देखने को मिलता है तो वो है 39NM बाकि तो 6-speed का जो gearbox है तो वो भी देखने को मिल रहा है इस बाले engine के साथ और उसके ही साथ-साथ जो इस बाले bike के अंदर देखने को मिल रहा है न ये disc brake के साथ-साथ जो braking system तो वो है dual channel ABS का option और बाकि भाई इस बाले bike के अंदर भी आपको एक new meter console देखने को मिलेगा मतलब new मतलब क्या बोलू भाई ये जो meter console न तो ये पहले के तरह ही देखने को मिलेगा एक जो TFT colorful display बाला जो है तो वो ही कुछ concept के साथ लेकिन है इसके अंदर theme बगरा जो है तो वो भी change किया गया है जिसको भाई अभी के date में तो भाई showcase नहीं किया गया है या फिर lead कुछ हुआ नहीं है उसके रिलेटर कुछ वीडियो बाकी हाँ यही कुछ चीज है कि यह जो new G nation बढला KTM Duke 380 जो है तो इसके अंदर अपको suspension setup जो है तो वो पहले के तरह ही देखने को मिलेगा मतलब सामने जो है तो वो UST4 और पीछे जो है तो वो है monoshock absorber और इसके लावे इस पहले अंदर इसी चैनल पर ही बता दूँगा तो यह वाला वीडियो आपको कैसे लागा यह कॉमेंट में बोल तो भाई और अगर यह वाला वीडियो आपको पसना है तो प्लीज लाइक चैनल सब्सक्राइब करते हुए जाना और सब्सक्राइब करने सब लोग ऐसे ही यह वीडियो हर दीन देख से तो इस बले चैनल पर तो वीडियो देखने के लिए शुक्रिया अगली बड़ फिर से मुलागातमा दोबारा थैंक यू गाई